स्वागत है आप सभी विद्यार्थियों का एक बार फिर से The Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस video में हम लोग Virus, Bacteria, Protozoa एवं कवक से होने वाले जितने भी इम्पोर्टेंट रोग हैं, यानी कि जो भी रोग एग्जाम में पूछे जाते हैं, उन सभी को कवर करेंगे trick के माध्यम से। इस video को आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा। आपको पता ही होगा कि ये यहाँ से क्वेश्चंस हर एक एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो इस video को आप लोग अंत तक देखिएगा और जो मैं आपको trick बताऊंगा उसको दो तीन बार अपने कॉपी में लिख लिख करके आपको याद करना है, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपके माइंड में हमेशा के लिए सेट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए, सबसे ज़्यादा आपको कन्फ्यूजन होगा वायरस को लेकर के और जो है आपको बैक्टीरिया को लेकर के, ठीक है। तो इन दोनों को आज जो है अच्छे से समझिए। बाकी प्रोटोजोआ और कवक ये बहुत ही छोटा-छोटा टॉपिक है तो इजीली याद हो जाएगा, लेकिन वायरस और बैक्टीरिया ये दोनों चीज़ों को अच्छे से देखना है आपको, ठीक है। चलिए, सबसे पहले हम लोग वायरस से होने वाले जो रोग है उनको देखेंगे। देखिए, वायरस से होने वाले रोग जो हैं वो है एड्स। पहले आपको रोग के बारे में बता देता हूँ, उसके बाद में हम लोग trick के माध्यम से इसे समझेंगे, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं चेचक, फिर आता है इन्फ्लुएंजा, फिर है हर्पीस, अगला है डेंगू और है ट्रेकोमा। देखिए, ये छः को आपको पहले माइंड में सेट करना है। एड्स, चेचक, इन्फ्लुएंजा, हर्पीस, डेंगू, ट्रेकोमा, ठीक है। साथ ही साथ बात करें और छः और नाम है। सबसे पहला नाम है आपका खसरा, रेबीज, गलसुआ, पीलिया, छोटी माता और पोलियो। ये जो है बारह नाम आपको ध्यान में रखना है वायरस से संबंधित। देखिए, ये ध्यान में रखना रखने में थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, लेकिन जो मैं आपको आगे trick बताऊंगा वो आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए, ठीक है। आगे का trick क्या है, देखिए अगला trick जो है आपके सामने वायरस से संबंधित होने वाला वो है आपका trick का नाम। देखिए, ए चाचा, क्या नाम है, ए चाचा इन्हें डांटो। मान के चलिए कि कोई बच्चा है, उस वो जो बहुत ही जो है एक तरह से ऐसा काम कर रहा है कि जहाँ पे उनको डांटने का काम होना चाहिए, ठीक है। तो वहीं पे एक, एक जो है लड़का बोलता है कि ए चाचा इन्हें डांटो, खड़े गाल पर छापो, ठीक है। क्या है, खड़े गाल पर छापो। तो एक लड़के को चाचा के द्वारा जो है डांटने की बात कही जा रही है कि ए चाचा इन्हें डांटो, खड़े गाल पर छापो। ये इंपॉर्टेंट है, देखिए कैसे आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे ए है, ए से हो गया आपका एड्स, क्या हो गया एड्स। फिर आपका चाचा, चाचा से हो गया आपका चेचक, ठीक है। फिर आपका इन्हें, तो इन्हें से आपको याद रखना ई, पहले ई, ई से हो गया आपका इन्फ्लुएंजा, हे, हे से हो गया आपका हर्पीस, डांटो, डांटो में आता है ड, तो ड का स्पेलिंग हो जाएगा यहाँ पे डेंगू, और ट से होगा आपका ट्रैकोमा। तो ये तो हो गया कि ए चाचा इन्हें डांटो, यानी कि एड्स, चेचक, इन्फ्लुएंजा, हर्पीस, डेंगू, ट्रैकोमा, ठीक है। और इधर साइड हम लोग बात करें तो इधर आपका खड़े गाल पर छापो, ख से हो गया आपका खसरा, र से यानी कि रे से हो गया आपका रेबीज, गाल से हो गया आपका गलसुआ, प से हो गया यानी कि पर से हो गया आपको पीलिया, छा से हो गया आपका छोटी माता, और पो से हो गया आपको पोलियो, ठीक है। ये सभी जो रोग है ये वायरस अथवा विषाणु से होने वाले रोग हैं, ठीक है। तो हम लोग trick से कैसे याद किए, ए चाचा इन्हें डांटो, खड़े गाल पर छापो। आपको दो तीन बार जो है इसको लिख करके चेक करना है, या नहीं तो आप लोग स्क्रीनशॉट्स ले लीजिए, ठीक है, और उसको प्रैक्टिस कर लीजिए दो तीन बार अपने कॉपी में। चलिए ये तो हो गया आपका वायरस से होने वाला। अब हम लोग बैक्टीरिया से होने वाला रोग को देखेंगे, ठीक है। चलिए बैक्टीरिया से होने वाला जो रोग है उसमें से पहला आएगा आपका प्लेग, दूसरा है डिप्थीरिया, तीसरा है टाइफाइड, चौथा है काली खांसी। आगे हम लोग बात करें जीवाणु से होने वाला रोग और भी है, कौन कौन सा, एक है आपका टिटनेस, टीबी, निमोनिया और हैजा। देखिए ध्यान रखिएगा, टिटनेस और टीबी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो टिटनेस और टीबी जो है वो बैक्टीरिया से होता है, किससे, बैक्टीरिया से यानी कि जीवाणु से होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इन्हें हम लोग trick से कैसे याद करेंगे, चलिए इनके बारे में भी मैं आपको बताता हूँ। इनका trick है, आपको ध्यान रखना है, पंडित का टीका। क्या है, पंडित का टीका न्यू है। आपको दो तीन बार इस trick को लिखना है फ्रेंड्स, पंडित का टीका न्यू है। आप कैसे इसको ध्यान रखना है, चलिए मैं बताता हूँ। यहाँ पे है प, प से हो गया आपका प्लेग, क्या हो गया प्लेग। ड, ड यानी कि डी, डी से हो गया आपका डिप्थीरिया। ट, ट यानी कि टाइफाइड मान लेंगे इसको, ठीक है, टाइफाइड। फिर बात करें यहाँ पे का, का से हो गया आपका काली खांसी। आगे आगे इधर हम लोग बात करेंगे साइड का, तो ट से हो गया आपका टिटनेस और टीबी, ठीक है, ध्यान रखिएगा टिटनेस और टीबी साथ में लेकर के चलना है, ठीक है। और यहाँ पे है आपका न्यू, न्यू से हो गया आपका निमोनिया, और है से हो गया आपका हैजा। ये सभी जो है आपको ध्यान रखना है कि ये जो है trick दो तीन बार आपको कॉपी में लिखना है। जैसे कि मैंने ऊपर में ही बता दिया, ए चाचा इन्हें डांटो खड़े गाल पर छापो, ये वायरस से संबंधित हो गया। जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया से संबंधित बात करें तो पंडित का टीका न्यू है, ठीक है। आगे हम लोग बात करेंगे प्रोटोजोआ से संबंधित।
प्रोटोजोआ से देखिए छोटा सा है, ध्यान रख लीजिएगा। एक है सोने की बीमारी, दूसरा है पेचिस, तीसरा है कालाजार, चौथा आपका मलेरिया और पांचवा आपका पायरिया। बात करें हम लोग इसे trick से कैसे याद करेंगे। trick से याद करने का सिंपल सा है, आपको एक होता है ना, मान के चलिए आपके, आपका ही दोस्त होगा, वो उसको क्या होता होगा ना कि सोने में उसको बहुत अच्छा लगता होगा, यानी कि सोने का मन बहुत करता होगा। तो क्या हुआ ना कि आपने क्या किया कि अपने दोस्त को कहीं पे काम पर लगवा दिया। कैसा काम? जो सोने वाला काम, यानी कि सोने पे काम पाया। ठीक है, क्या trick याद रखना है, सोने पे काम पाया। देखिए सोने से हो गया आपका सोने वाली बीमारी, ठीक है, पे से हो गया आपका पेचिस, का से हो गया आपका कालाजार, म से हो गया आपका मलेरिया, अब पाया यानी कि पा से हो गया आपका पायरिया। ये हो गया प्रोटोजोआ से होने वाले रोग। अगला हम लोग बात करें कवक। कवक से होने वाला रोग जो है, एक है गंजापन, दूसरा है दम्मा, तीसरा है दाद और चौथा आपका खाज। इसको कैसे हम लोग याद करेंगे, एथलीट लास्ट में है आपको। देखिए इसको याद करने का सीधा सा है कि गंजा दमाद खाए फ्रूट। क्या है? गंजा दमाद खाए फ्रूट। इसको कैसे हम लोग याद करेंगे, देखिए गंजा, गंजा से हो गया आपका गंजापन, दा, दा से हो गया आपका दमा, फिर यानी कि दाम, फिर यहाँ लास्ट में द है तो दाद हो गया, फिर यहाँ पे खाए, खाए से हो गया आपका ख, ख से हो गया आपका खाज और ए से हो गया एथलीट। ठीक है, ये सभी जो है आपका कवक से होने वाला रोग है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, गंजा दमाद खाए फ्रूट। ठीक है, ये सभी जो trick आपको ध्यान रखना है। उम्मीद करता हूँ कि जो trick मैंने आपको बताया वो आपको थोड़ा बहुत हेल्प जरूर करेगा आपके एग्जाम में। ये आपको ध्यान रखना है, दो तीन बार trick को लिख लेना है। तो इस तरह से मैंने Virus, Bacteria, प्रोटोजोआ और कवक से होने वाला रोग को बता दिया। ठीक है, उम्मीद करता हूँ ये trick आपको समझ में आई होगी और जब आप दो तीन बार ट्राई करेंगे अपने कॉपी में तो याद अच्छे से हो जाएगी। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट vdo में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।